नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। तो इम्पॉर्टेंट GS Questions की या जीएस फैक्ट्स की जो सीरीज हम लोग कर रहे थे उसमें आज ये कंटिन्यू करेंगे हम लोग। तो सबसे पहला क्वेश्चन आज का देखते हैं, महान भूभ्रंश घाटियाँ। तो महान भूभ्रंश घाटियों का निर्माण कैसे होता है? जब दो भ्रंश के बीच की जो चट्टान है वो नीचे धंस जाती है तो उसमें जो घाटी बन जाती है उसको भूभ्रंश घाटी कहते हैं। और महान भूभ्रंश की घाटियों का जो है लक्षण जो है ये अफ्रीकी महाद्वीप का विशेष भौतिक लक्षण है, क्योंकि यहाँ पर जो है पूरी एक साइड जो है भूभ्रंश घाटियों से ही निर्मित है। भारतीय शासक जिसे मिहिरकुल को भगाने का श्रेय प्राप्त है वो है यशोधर्मन। वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट ये एड्स से संबंधित है। जिस प्रकार एलाइजा टेस्ट किया जाता है एड्स के लिए, उसी तरह से वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट भी एड्स से संबंधित है। अब साड़ियों की संबंधित ये आर्ट एंड कल्चर में इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो साड़ियों की शैली और उनसे संबंधित जो प्रदेश हैं, तो महेश्वरी शैली की साड़ी उत्तर मध्य प्रदेश, पटोला गुजरात में, बंधेज राजस्थान, बोमकई उड़ीसा और जामदानी ये उत्तर प्रदेश की जो है साड़ियों की शैली है। वायरलेस चार्जिंग जो होती है, जो आजकल के देखिए एडवांस जो फ़ोन है, महंगे काफ़ी फ़ोन हैं, उनमें बिना वायर के जो है चार्जिंग की सुविधा होती है। तो ये किस सिद्धांत पर काम करते हैं? ये विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। मिशन इंद्रधनुष जो एक स्वास्थ्य विभाग की भारत सरकार की जो है टीकाकरण की योजना है, इसमें कौन-कौन से रोग शामिल है जिनका टीकाकरण किया जाता है? तो डिप्थीरिया, कुकुर खांसी, टिटनेस, पोलियो, हेपेटाइटिस बी, खसरा और टीबी, ये बीमारियां जो है मिशन इंद्रधनुष के तहत टीकाकरण के अंतर्गत कवर की जाती हैं। ट्रांसफार्मर के गर्म होने का कारण क्या होता है? धारा का प्रवाह और हिस्टेरियस, हिस्टेसिस, ये जो है ट्रांसफार्मर के गर्म होने का प्रवाह कारण होता है। और ट्रांसफार्मर में गर्मी को रोकने के लिए उसमें एक ऑयल भरा जाता है, तो जो उसकी गर्मी को जो है समाप्त करता है। टूथपेस्ट की प्रकृति कैसी होनी चाहिए? जो आदर्श टूथपेस्ट है उसकी प्रकृति क्षारीय होनी चाहिए, क्योंकि अगर अम्लीयता पाँच के नीचे हमारे मुंह की पहुंच जाती है तो हमारे दांत जो है खराब होने लगते हैं। विश्व बैंक की रियायती खिड़की, ये उपनाम किस संस्था का है? ये अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद को विश्व बैंक की रियायती खिड़की कहा जाता है। जीरो कूपन बॉन्ड्स क्या होते हैं? बट्टा पर जारी तथा अंकित मूल्य पर फिर से प्राप्त जो बॉन्ड होते हैं उनको जी, जीरो कूपन बॉन्ड कहते हैं। शांता कुमार की अध्यक्षता में गठित उच्च स्तरीय समिति, ये भारतीय खाद्य निगम की पुनर्संरचना से पर सुझाव देने के लिए शांता कुमार की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय गठित समिति गठित की गई थी। भारत का नियाग्रा जलप्रपात, ये आप लोग नाम तो जानते ही होंगे, चित्रकूट जलप्रपात तो कहते हैं। इसकी स्थिति क्या है? ये बस्तर जिला जो छत्तीसगढ़ का, उसमें इंद्रावती नदी पर स्थित है। तो ये नदी का नाम इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कुछ हवाई अड्डे हैं, उनके किस स्थान पर हैं, तो दाबोलिम हवाई अड्डा ये गोवा में है, कैंपेगोडा ये बेंगलुरु में एक हवाई अड्डा है, वीर सावरकर हवाई अड्डा पोर्ट ब्लेयर में स्थित है, डाडा डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर हवाई अड्डा नागपुर में स्थित है। स्थलाकृतियां जो बनती हैं उसमें किस तरह का अपर्दन होता है, यानी अपर्दन के उसके दूत क्या होते हैं, क्या कारक होते हैं। तो रास मुटाने जो स्थलाकृति होती है वो हिमायु हिमानी अपर्दन से बनती है। छत्रक शिला ये वायु के अपर्दन से बनती है, स्टैक समुद्री जल से बनती है और अंधी घाटियां जो है भूमिगत जल के अपर्दन के कारण बनती हैं। रूस के शहरों का उत्तर से दक्षिण क्रम हमको लगाना है, तो मरमांग सबसे उत्तर में है, उसके बाद सेंट पीटर्सबर्ग, फिर मास्को, फिर वोल्गाग्राद। पृथ्वी की केंद्र से सतह की ओर असंबद्धताओं का क्रम, तो पृथ्वी की जो विभिन्न परतें हैं, भूगर्भिक परतें हैं, उनमें कुछ असंबद्धताएं पाई जाती हैं जो मैं पढ़ा भी चुका हूं आप लोग को। तो उसका जो क्रम है ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। तो अगर सबसे नीचे की बात करें यानी सबसे अंदर केंद्र की तरफ, तो सबसे पहले कोनराड असंबद्धता, फिर मोहोरविक असंबद्धता, उसके बाद रेपेटी, गुटेनबर्ग और जो भूपर्पटी है उससे सबसे पास में लेहमैन। भारत में लुप्तप्राय पक्षी कौन कौन से हैं? बंगाल फ्लोरिकन, छोटा जंगली उल्लू, साइबेरियन सारस और पिंक हेडेड डक। पर्यावरणीय कानूनों की समीक्षा करने के लिए गठित समिति के प्रमुख कौन थे? टी एस आर सुब्रमण्यम। विश्व की पहली सफेद बाघ सफारी की स्थापना मध्य प्रदेश के सतना जिले के मुकुंदपुर में सन 2016 में की गई थी। अब नहर हैं, ये किन जलराशियों को जोड़ते हैं, ये हमको देखना इंपॉर्टेंट है। ये पनामा नहर प्रशांत और अटलांटिक महासागर के बीच में है, ये आप जानते ही होंगे। कील नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच में है। स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है और सू नहर ये सुपीरियर झील और ह्यूरॉन झील, जो पांच महान झीलें उत्तरी अमेरिका की हैं, उस उसमें से दो झीलों को आपस में जोड़ती हैं। कुछ जनजातियां हैं, हेमाइट्स, ये उत्तर पश्चिमी अफ्रीका में पाई जाती है। मसाई जनजाति पूर्वी अफ्रीका की है। पिग्मी जनजाति कांगो नदी के बेसिन में पाई जाती है और बंटू जनजाति दक्षिण अफ्रीका एवं मध्य अफ्रीका में पाई जाती है। तो ये सारी अफ्रीकन जनजातियां ही, लेकिन इनके निवास स्थान इंपॉर्टेंट हैं। खाद्य तेल और उसमें जो अपमिश्रण किया जाता है यानी उसमें जो मिलावट की जाती है वो किन चीज़ों की होती है, तो जो खाद्य तेल होता है उसमें आर्जीमोन का तेल डाला जाता है मिलावट के लिए। दालें जो होती हैं उसमें मेटानिल पीला जो है केमिकल होता है वो डाला जाता है। पिसी हल्दी में लेड क्रोमेट डाला जाता है और पिसी धनिया में मंड की मिलावट की जाती है। लोकसभा अध्यक्ष के पद पर दो या दो से अधिक बार आसीन होने वाले व्यक्ति कौन कौन है?
M A Ayyangar, Neelam Sanjiva Reddy, Balram Jakhar और जी एम सी बालयोगी, ये सभी लोग दो या दो से अधिक बार लोकसभा अध्यक्ष आज तक बने हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम पुरनानुरु, ये क्या है, इसके बारे में पूछा जा सकता है। संगम साहित्य की कविताओं के में सौ के समूहोंबद्ध चार सौ कविताओं का जो संग्रह है उसको पुरनानुरु कहते हैं। शारदा एक्ट कब बना था? उन्नीस सौ तीस में। सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम अठारह सौ उनतीस में आया था। हिंदू पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन और विवाह की आयु के संबंध में जो निर्धारण किया गया था उससे संबंधित अधिनियम जो था वो अठारह सौ इक्यानवे में बना था। अंडाल कौन थी? अंडाल एक महान अलवार संत थी। पेरियार नदी तमिलनाडु में सुंदरमाला की शिवगिरी पहाड़ियों से निकलती है और केरल की सबसे लंबी नदी पेरियार नदी है। येलो रस्ट एक डिजीज होती है जो गेहूं की होती है और ये कवक के कारण होती है, जो एक घातक रोग है गेहूं का। पोंग बांध झील ये कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। रुद्रसागर झील त्रिपुरा में स्थित है। चंद्रताल झील ये भी हिमाचल प्रदेश की झील है। और तुशो, तुशो मोरोरी झील ये लद्दाख क्षेत्र में जम्मू कश्मीर की एक झील है। विश्व का सब, सबसे मतलब ब्रह्मांड का सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? शनि ग्रह। तभी इसके बारे में कहा जाता है कि यदि इसको पानी में डिबोया जाए तो ये पानी पर तैरेगा। इस तरह के क्वेश्चन भी आ चुका है। विश्व का सबसे गहरा प्रवेधन या ड्रिल जो है किस क्षेत्र में आज तक किया गया है? ये आर्कटिक महासागर क्षेत्र में सबसे गहरा ड्रिल किया गया है। भारत में पूर्व का स्कॉटलैंड नाम से जाना जाता है मेघालय राज्य को। आवर्त सारणी में सर्वाधिक गुण वाले तत्व किस किस तरफ स्थित होते हैं? बाईं ओर। और इनकी कुछ विशेषताएं होती हैं जो बार बार पूछी जाती हैं। बाएं से दाएं आवर्त सारणी में जाने पर तत्व की रासायनिक क्रियाशीलता पहले घटती है और बाद में बढ़ने लगती है। दूसरी दूसरी तरह से जो पूछा जाता है, बाएं से दाएं जाने पर तत्व का धात्विक गुण कम होता जाता है। तो दोनों तरह से ये पूछा जा चुका है एग्जाम में। जल का रेशम या तालाब का रेशम ये संज्ञा दी जाती है स्पायरोगायरा की, जो एक शैवाल। लाल सागर के लाल रंग के लिए जो जिम्मेदार शैवाल होता है ये ब्लू ग्रीन एल्गी समूह से आता है। इसको कहते हैं ट्राइकोडेस्मियम एरिथ्रियम। ये नाम जरूर याद रख लीजिएगा, ये बार बार पूछा जाता है। इंसुलिन हार्मोन किस प्रकार का हार्मोन है? इंसुलिन एक पेप्टाइड हार्मोन है। शीतकाल में पेंडुलम वाली जो घड़ी होती है उसकी पेंडुलम की गति कैसी हो जाती है? बढ़ जाती है। पांड्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? नेजू नेडुजेलियन था।
और पांड्य वंश का अगर सबसे प्रथम शासक पूछा जाए, पहला शासक कौन था, तो नेडियन था। चालुक्य शासकों के शासनकाल का यात्री जिसके यात्रा वृत्तांतों द्वारा भारत चीन संबंधों का विवरण प्राप्त होता है, तो ये था मात्वान लिन। ये चालु चालुक्य शासकों के शासनकाल में भारत आया था। वजीर का पद अपने चरमोत्कर्ष पर कब पहुंच गया था, मतलब सबसे ज्यादा प्रभावशाली किस काल में था ये, तो फिरोज शाह तुगलक के कार्यकाल में वजीर का पद जो है सबसे अधिक शक्तिशाली या सबसे ज्यादा प्रभावशाली हुआ। सल्तनत काल में फवाजिल ये किस लिए प्रयोग किया जाता था? खजाने में जमा राशि को फवाजिल कहते थे। हजरत आला या सुल्तान अदल ये किस सल्तनत कालीन सुल्तान की जो है उपाधियां थी? ये शेरशाह सूरी की उपाधि। तो दोस्तों इस सेगमेंट में इतना ही, आगे फिर जो है इसको कंटिन्यू करेंगे। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।